वेलकम टो माई चैनल आज का मेरा रेसिप ये तंदूरी पटेटो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं यहां पे मैं बेबी पटेटो ली हूँ जिसको मैं सॉल्ट देके हाप बॉयल कर ली हूँ पटेटो थंडा होने के बाद हम इसका जो स्कीन है उसको निकाल लेंगे इस सार सॉल्ट टर्मेरिक तंदूरी मसाला गराम मसाला कसूरी मेथी जिंजर गार्लिक पेस्ट लाइम जूस सारे मसाले को आच्छी तरह मिक्स कर लेंगे मसाला मिक्स होने के बाद उसमें हम बॉयल पटेटो दे देंगे पटेटो को आच्छी तरह मसाला में कोट कर लेंगे मसाला में आच्छी तरह कोट करने के बाद हम इस पटेटो को वान आवार रिष्ट के लिए रखतेंगे मैं यहां पे marinated potato को one hour के लिए wrap करके freeze में रखतूंगी मैं यहां पे four udon skewer ली हूँ इस skewer को मैं 20 minutes पेले पानी में soak कर ली थी पानी में नहीं soak करेंगे तो यह ओभान में जाते ही जल जाएगा अभी हम इस marinated potato को एक एक करके skewer में डालेंगे मैं यहां पे सारे potato को skewer में डाल दी हूँ अभी हम इसको एक baking tray में सजा लेंगे और जो बच्चा हुआ मसाला था उसको potato को उपर दे देंगे मैं marinate की time oil नहीं डाली थी इसलिए मैं यहां पे potato के उपर oil स्प्रे करतूंगी मैं यहां पे oven को 10 minutes पेले free heat के लिए रगती थी यहां पे मैं अभी potato को oven के अंदर दे दूंगी और मेरे oven का जो temperature है अभी 350 है तो 350 में हम इसको 15 to 20 minutes के लिए bake करेंगे यह potato को bake होते हुए 15 minutes हो गया है अभी हम इसको check कर लेंगे मेरा जो उफर का side था वो हलका brown हो चिका है अभी हम उसको निचे की तरफ कर लेंगे और 10 minutes के लिए cook होने छोड़ देंगे मेरा तंदूरी potato बन के तयार है यह खाने में बहुत टेस्टी लगता है आप इसे बनाए और अपना experience मेरे सथ स्यार किजिए थैंक यू